नमस्कार मैं डॉक्टर कमले सुरियोंशी आपका होमेपैथिक मित्रा दोस्तो इस वीडियो में हम देखेंगे रिंग वाम इन्फेस्टेशन के बारे में रिंग वाम यह बहुत हाइली कॉंटेंजियस डिजीज है जो हमारे स्कीन के उपर दिखाए दिता है यह बैसिकली फं स्कीन के आउटर लेयर में होते है और इसलिए इनका कॉंटेक तुस्रे आध्मी से कॉंटेक्ट या दूसरे एनिमलसे कॉंटेक्ट होके उनको इनफर्डेड करना यह बहुत ही कॉंओन बात है यह बहुत ही ed to ho нельзя इनमें से प्रॉबलम हमें बहुत ही कौन नजर आती है इसके तीन जो रूट है उससे यहाँ सप्रेड होता है एक आदमी से आदमी को दूसरे एनिमल से आदमी को और तीसरे वस्तुवत से आदमी को कैसे अगर समझो एक बंदे को यह रीन वम का प्रोब्लम है और उसका तॉलिया अगर हमने यूज किया उसका कॉम हमने यूज किया उसका शेविंग किट हमने यूज किया उसके कपड़े अगर हमने यूज किये तो उसके जो इन्फेक्शन है उसके स्कीन के उपर ज वह easily transmit हो सकते हैं, इसलिए इसे कहा गया है highly contagious है, इसका transmission बहुत ही subtle और easy है, और फिर आप easily infected हो सकते हो, वैसे ही बहुत सरे ऐसे sports है, जिसमें आजमी एक दूसरे से भिड़ जाते हैं, जैसे हम कबड़ी देखते हैं, wrestling देखते हैं, ऐसे बहुत सरे sports है, उस sports में यह infection transmission के chances ज़्यादा होते हैं, अगर आप tight कपड़े पहन रहे हो, तभी भी यह infection लगने के chances ज़्यादा हो, वैसे अगर आप किसी गर्म मौसम में रह रहे हो, वहां का जो environment हैं, वो बहुत ही गर्म हैं, जैसे हमारी इंडिया में चन्ने का बहुत गर्म वहां होता है, या मुंबए में बहुत ही गर्म और humid वातावरन होता है, तो यहां ringworm के manifestation के जो problems हैं, वो आपको केसे ज़्यादा मिलेंगे, वेसे ही एक animal से एक woman को यह problem होती है, अगर यह animal जो है, यह प्राणी है, अगर infected है, अगर उसको हमने चू लिया, तो हमें इसकी problem हो सकती है, बहुत बार हमारे घर में जो pet dogs होते हैं, या बिल्ली होती है, या हमारे गाई होती है, भैस होती है, घोड़ा होता है, अगर उनको यह problem है, और हम उनके संपर्क में बार बार आ रहे, तो यह problem हमें आ सकती है, इसलिए अगर आपको उन प्राणियों के उपर ऐसे कुछ patches दिखेंगे, तो आप immediately आपके नजदी के veterinary doctor को यह बात बताईए, उनसे इसकी जाच करवाईए, और उनसे यह treatment करवाईए, वैसे ही, अगर किसी infected आदमी ने किसी वस्तु को छू लिया, और फिर वह वस्तु को हमने भी छू लिया, तब यह transmission easily हो सकता है, इसलिए, जब हम किस से मिलते हैं, किस से handshake करते हैं, तब हमें ध्यान रखना चाहिए, कि उसके बाद हमें immediately हमारे हाथ दो लेने चाहिए, या दूसरे के जो कपड़े हैं, वो हमें इस्तेमाल नहीं करने चाहिए, दूसरे के जो वस्तु हैं, हमें वो यूज नहीं करने चाहिए, ना कि हमारे भी दूसरे को देने चाहिए, तो यह बात हमेशा ध्यान में रखनी चाहिए, अगर हम टाइट कपड़े पहन रहे और बहुती warm climate है, और हमारे कपड़े टाइट और जाड़े हैं, तो हमें ध्यान में रखना चाहिए, कि हमें बहुती loose कपड़े और पतले कपड़े पहनने चाहिए, ने तो हमें यहां फ के बाद या मैश के बाद हमें अच्छी तरह नहां लेना चाहिए हमारे कपड़े क्लीनिंग के लिए भीज देने चाहिए तो यह बात हमें बहुत ही इंपॉर्टन्ट है ध्यान में रखने के लिए और वैसे ही आप अगर नहां रहे हो तो एक अच्छा डिटर्जेंट अप एक अच्छा सावन यूज करो कि जिससे आपके यह फंगल इंफेक्शन का प्रॉब्लम बहुत हद तक कम हो सकेगा इसमें इसका बहुत बड़ा रोल है वैसे ही अगर समझो आपको कुछ HIV या AIDS जैसे कुछ बीमारिया है जिससे आपकी इम्मिनिटी कम हो रही है तो आपको यहां ध्यान में रखना जाहिए कि मुझे सकीन की प्रॉबलम यह फंगल इंफेक्शन के प्रॉबलम जल्दी होसकती है तो यहां बाते अगर आपने ध्यान में रती तब आपको यहां इंफेक्शन होने के चांसे बहुत कम हो सकते है कि अब हम कुछ होमेपाथिक दवाया जिसको यहाँ फंगल इंफेक्शन में यहाँ रीनवाम इंफस्टेशन में बहुती प्रभावशिल यहाँ उश्दिया है इसकी पहली दवा है वह है बैसेलिनम आप इसको 200 या 1M पोटेंसी में हर सब्ता एक एक डोस ऐसे तीन सब्ता उसे दे दीजिए यह रोक बहुती अच पूरी तरह ठीक हो जाएगा वैसे ही अगर समझो बहुती आपको खुजली आ रही है और खुजली इतनी है कि आपको वह जहां इंफेक्शन है वहां खुजाना पढ़ रहा है और वहां से जब खून आ जाता है तब आपको वहां पीड़ा होने लगती है अमिट प्यास वैसे ही अगर समझो बहुती पीड़ा दायक खुजली है और यह खुजली आपको घर्म वातावरण या नम वातावरण में महसूस हो रही हो तब आप दल का मारा थर्टी का उप्योग कीजिए वैसे ही यह रोग बहुत पुराना हो चुका है बहुती वहां ज्यादा आपको बार-बार उपकिया आ रही है और आप नहाने से कत्रा रहे हो उसे टाल रहे हो तो आप सलफर थर्टी का हर चार-चार घंटे में ऐसे तीन खुराक आपको अच्छा लगना लेगा वैसे ही वहां फंगल इंफेक्शन है और इतना बदुदार स्मेल आ रहा है कि आप आपको उस आदमी को देखके दूर भागने की इच्छा हो रही है तब आप सोराइनन का यूज कीजिए पैसे पसीना बहुत बंदुदार आ रहा है और वहां गर्मी से या नमवातावरंड से उसको बहुत तकलीफ हो रही है तब भी आप दलका मारा थर्टी का उप्योग जरूर कीजिए अगर वहां स्कीन की इंफेक्शन है वहां फंगल इंफेक्शन है और वहां जो हमारी लसुन होती है लसुन उस लसुन जैसे उसके बॉड़ी को अगर बंदू आ रही है तब आप टेलुरियम थर्टी का हर तीन तीन गंटे में ऐसे तीन कुरा उसको दे दे तो यहां कुछ होमेपाथिक रेमेडिस थी अब मैं आपको एक छोटी केस बताता हूं कुछ दिनों पहले मेरे पास एक डॉक्टर साब ने एक केस रिफर की थी उस महला को इस रिंगवाम इंफेस्टेशन का प्रॉब्लम था वो डॉक्टर साब ने बहुत दवाया दे पूछा तब इन्होंने कहा कि डॉक्टर साब एक्चुली यहां जो पूछ की प्रॉब्लम आती है तो मेरा मोड चला जाता है लेकिन तबी थो का काम चोड़तीं मैं कर्ती रहती हो कर्ती रहती हूं लेकिन जब ये प्रॉब्लम बढ़ जाती है तब मुझे ज़्यादा चिडचड निर्मान हो जाती है मैं बहुत इरिटेट हो जाती हूँ लेकिन तभी मैं कुछ कहती नहीं हूँ लेकिन मुझे किसी ने टोका तब मैं उझे और चिडचड हो जाती है मैंने कुछा और कैसे सोबा हुए बस डॉक्टर मैं मेरे जो सास ससूर है मेरा जो घर है उनकी जिम्मेदारी मेरे उपर है और वो हमें अच्छी तरह निवाना चाहती हो और मैं करती भी हूँ उनके लिए कितनी भी मुझे तकलीफ हो जाए यह मैं करती रहती हो लेकिन बस यह जो मुझे फंगल इंफेक्शन बार बार सता ली है इस से मैं परेशान हो चुकी हो तो आप इसके लिए कुछ दबा दे दिजिए मैंने किया और कुछ इतनी तकलीफ होने के बावजूद भी भी आपको ऐसे नहीं लगता है कि थोड़े टाइम मुझे इसके लिए अच्छे ट्रिट्मेंट करनी चाहिए थोड़ा आराम करना चाहिए तो उन्होंने का नहीं नहीं रॉक्टर साब तो फिर घर का काम कौन देखेगा यह बाकी के लोग भूके रहे जाएंगे और मेरी सास और मेरे ससुर की तो उमर हो चुकी है और उनको कुछ अलग-अलग बिमारिया भी है तो उनको टाइम पे देना यह मेरा करतव है उनका जो ट्रिट्मेंट का प्रोसेस है वो भी उनकी जो दवाईया है वो भी मुझे सूबे, दोपेर, शाम को निकाल के देने पढ़ती है पूछना पढ़ते हैं आपने दवाईया खाई की नहीं खाई यह सब मुझे खाया रखना पढ़ता है और मैं आनन्द से करती हूँ मुझे इसमें कोई प्रोब्लम नहीं आती इस मैला को मैंने इगनेशिया 30 दिया और उसके बाद इसकी जो रिंग वाउम की प्रोब्लम थी वो कंप्लिटली चले गए तो यहां होमेपैती का बड़ा चमत का रही तो यह वीडियो आपको कैसे लगा प्लीज आप कमेंट बॉक्स में लिखिए इस वीडियो के बारे में या रिंग वाउम इंफस्टेशन के बारे में या किसी डिजिस के बारे में आपको जानकारी चाहिए तो आप हमारे नीचे दिश्क्रिप्शन में जिसमें हमारा वाटसप नमबर और इमेल आईडी है वहाँ आप मुझसे communication कर सकते हैं और आपके problem का हल निकाल सकते हैं और यह video आपको कैसे लगा या आप comment box में ज़रूर लिकिए bell icon प्रेस कीजिए और आपको अगला video कुन सा चाहिए ये भी सुझाओ आप इस video में ज़रूर लिकिए So thank you, thank you very much Thank you